हेलो फ्रेंद्स वालकम तो मैं चैनल आसमें आप लोगों को बूटनेक विंचेस काट फूल स्लिप ब्लावस इस्टिशिंग करकर दिखाऊंगे यह में पिसली वीडियो में काट किया है अगर उससे पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिस सब्सक्राइब क लेना है उसके बाद देखिए इसको क्या करना है यहां से दुनों को बराबर आकर मिलाना है तो मिलाने के बाद देखिए इसको किस तरह से सिलाई करना है झाल करना है इसके बाद देखिए इसको हलका हलका काट देना है काट देने के बाद देखिए इसको पलाट लेना है पलाटने के बाद कपरा का उपर से एक्षालाई करना है झाल झाल इसके पाद देखिए इसके जैन कारना है इसमें झाल झाल तुसरा साइड में इस तरह का जैन देना है यह फ्रॉन पाद पूरा रेदी है तो इसके बाद देखिए बैक पाद को किस तरह से चिलाई करना है देखिए यह बैक पाद है ता अभी क्या करना है बैक पाद को कप्रा और लालिन को सिलाई कर लेना है झाल इसके बाद देखिए इसको भी ठीक हलका हलका काट देना है देखिए ये काट देने के बाद क्या करना है इसको पलत देना है पलत देने के बाद इसको भी ठीक उसी तरह शिलाए कारना है फ्रॉंट पाट के तरह इसको भी ठीक उसी तरह शिलाए कंप्लीट है तब देखिए इसको क्या करना है फ्रॉंट पाट और बैक पाट को जेन करना है झाल बड़त देना है झाल याल झाल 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 प्रॉंट झाल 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 यह फ्रॉन पाट और बैक पाट को जेयन दे दिया तो अब ही क्या करना है? स्लीप जेयन करना है तो स्लीप को कहां से जेयन करना है? ठीक यहां से जेयन करना है झाल झाल करने के बाद देखो मूरी से इसको मूर का सिलाई करना है कर भी करन देखो मूर का सिल जो मूर का सिलाई मूर का झाल हम झाल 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 उसके बाद देखिए उसको क्या करना है स्लिपचेस को जोहन देना है झाल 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 दिखिए ये बूटने पिंचेस का ट लॉंग स्लीप ब्लाव सिलाइपुरा कम्प्लीट है अगरा फ्रेंड मर्विदीओ को आचा लागा है तो प्लिस मेरा विदीओ को लाइक और कमेंट कीजिए अरभी पी सस्क्राब ने किया तो प्लिस सस्क्राब कल ले जाब साथ में बैल आइकन को क्किल्क कीजिए और अपत्पर बिए प्यास आपका कि उपके लिए कि अपके ही ले कि तो आपके हैं, जब टुरों प्यांदेग टुरों पूल कर दो दोगता कि अभी में.